गर्मी की छुट्टियां चल रही हैं और बच्चे हर थोड़ी देर में एक ही चीज़ बोलते हैं कि मम्मी कुछ ठंडा बना दो जल्दी से, प्यास बहुत लग रही है। तो क्या क्या चीज़ें मैं अपने बच्चों को देती हूँ, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि पानी के साथ आप झटपट से क्या क्या बना सकते हो। गर्मियों के ड्रिंक में अगर सबसे बेस्ट कोई चीज़ है तो वो मेरे हिसाब से ये दही की नमकीन छाछ है। अगर फ्रिज में दही पड़ा है ना तो मैं और कुछ भी बनाना प्रेफर नहीं करती। सिंपली 4-5 चम्मच दही लेती हूँ, उसमें ऐड करती हूँ काला नमक, थोड़े से भुने हुए जीरे का पाउडर और काली मिर्च। इसको अच्छे से फेंट के आपको बर्फ़ और पानी मिला लेना है। That's it. बहुत ही बढ़िया ड्रिंक रेडी हो जाता है। इसको बनाने में टाइम भी बहुत कम लगता है। आपको बर्तन नहीं भी लेना, इवन आप ग्लास में भी 2 गिलास लो, उसमें भी ये चीज़ फटाफट बन जाती है। एक गिलास में 3-4 चम्मच दही डालो, उसमें सारी चीज़ें डालकर पानी बर्फ़ डाल के फेंट लो अच्छे से। बहुत जल्दी ये चीज़ बन जाती है और बच्चों को पसंद भी आता है। उसके बाद बारी आती है ये मीठे शरबत की। शरबत की तो कुछ ना पूछो, कितने तरह के शरबत आते हैं मार्केट में, लेकिन सबसे ज़्यादा जो घरों में बनता है वो है ये रोज़ शरबत। अलग अलग ब्रांड्स का मिल जाता है, देसी मिल जाते हैं इस तरीके से जिसमें चांदी का वर्क रहता है, जैसे इसमें है बॉटल में चांदी का वर्क। तो साथ ही साथ मैं इस तरह से गोंद हमेशा भिगो के रखती हूँ, जिसको बोलते हैं गोंद कतीरा। इस तरह से हमेशा गर्मियों में भिगो के ही रखो, जैसे ही ख़त्म हो जाती है फिर से भिगो के रख दो, ताकि आप इसको हर ड्रिंक में थोड़ा थोड़ा ऐड कर सको। इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। इसको दूध में मिला के खाने के भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। सिंपली शरबत में आप इस तरह से गोंद मिला के बच्चों को दो। इसी टाइम पे बच्चों को हर चीज़ की आदत डालनी चाहिए, तभी बच्चे बड़े होके पता है नखरे नहीं करते। मेरे बच्चे जब भी साइकिलिंग करने जाते हैं या कहीं भी बाहर कभी थोड़ी देर के लिए खेलने जाते हैं ना, तो इसी तरीके से मैं उनको शरबत वाले ड्रिंक्स बॉटल में बना के दे देती हूँ कि जब भी प्यास लगती है ना, थोड़े थोड़े उनको पीते रहो। तो पिछला था रोज़ शरबत वाला ड्रिंक, इसमें मैंने ऐड किया है संदल शरबत। संदल शरबत के साथ नींबू का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा रहता है। सिंपली आपको शरबत में नींबू ऐड करना है और साथ में थोड़ा सा गोंद कतीरा ऐड कर देना है। That's it. 10 to 20 seconds में आप शरबत वाले ड्रिंक्स बना सकते हो और गर्मी झटपट से भागती है। उसके बाद ही आता है कच्चा आम पन्ना। इस आम पन्ने को कैसे बनाना है ये मैं ऑलरेडी अपनी वीडियोस में 2-3 बार पहले भी बता चुकी हूँ। अगर ये आम पन्ना फ्रिज में बना पड़ा हो ना, तो आपको सिर्फ पानी और बर्फ़ ऐड करके पीना है। इंस्टेंट ड्रिंक है ये, सिर्फ मेहनत आपको पहले करके रखनी पड़ती है। आपको इस तरह से आम को छील लेना है, ठीक है।
एक पैन में या तो 3-4 मिनट के लिए पानी में बॉईल कर लो या फिर कुकर में 1-2 विसल्स दिलवा के उसमें थोड़ा पुदीना ऐड करके और ये चीज़ें ऐड करके आपको ग्राइंड करके रख लेना है। अगर तो आपको लगता है कि एक हफ्ते में ये आम पन्ना कंसंट्रेट ख़त्म हो जाएगा तो फिर तो उसको पकाने की कोई ज़रूरत नहीं, लेकिन अगर ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हो तो उसको 1-2 बॉईल करवा के रख लो। अभी फ़िलहाल मैंने जो इस वीडियो में यूज़ किया है ना, उसको मैंने पकाया हुआ है, उसको मैंने पका के रखा हुआ है, वो ज़्यादा क्वांटिटी में मैंने बनाया हुआ है। तो ये आराम से 3-4 महीने भी फ्रिज में रहेगा ना तो ख़राब नहीं होगा। इंस्टेंट ड्रिंक है और बच्चों के लिए बेस्ट है। उसके बाद अब ये बारी आती है लेमनेड की। बच्चों को पीना तो बहुत पसंद होता है, लेकिन मैं ज़्यादातर ये ड्रिंक बनाती नहीं हूँ, सिर्फ तभी बनाती हूँ जब घर पे पुदीने की गुच्छी आई हो, because पुदीना हर टाइम तो घर पे होता नहीं है। इसके पत्ते बहुत जल्दी पीले हो जाते हैं तो ये स्टोर नहीं किया जाता। सो जब भी फ्रेश पुदीना घर पे आया हो तो बच्चों को मैं लेमनेड इस तरह से ज़रूर पिलाती हूँ। आपको नींबू, थोड़ी सी चीनी और पुदीने के पत्तों को इस तरह से अच्छे से मडल कर लेना है गिलास में या फिर एक छोटे से जार में। उसके ऊपर से आपको ऐड करना है आइस और सोडा। आप पानी भी ऐड कर सकते हो, लेकिन सोडे के साथ इसका टेस्ट ज़्यादा बढ़िया आता है। तो अच्छे से मिक्स करके ये क्विक लेमनेड रेडी हो जाता है। जार में बच्चों को पाइप के साथ ये पीना बहुत ही पसंद रहता है। और मैं आपको बता दूं, अगर घर पे बच्चे हैं, डिफरेंट डिफरेंट तरह की आप पाइप्स रखना पसंद करते हो, यानी कि इस तरह से स्टील की स्ट्रॉज या फिर जो भी स्ट्रॉज जिसको आप रीयूज़ कर सकते हो, उसको कभी भी साफ़ किए बिना यूज़ नहीं करना चाहिए। इस तरह से मार्केट में पतला सा ब्रश मिलता है, अपने पास रखो and before every use straw को अच्छे से क्लीन करो ताकि बढ़िया टेस्ट आए और जो उसमें कई बार फंगस हो जाता है वो बच्चों के अंदर ना जाए। अब बारी है एक और बढ़िया से ड्रिंक की जिसको बोलते हैं शिकंजवी। हम बोलते हैं शिकंजवी, हम पंजाबी में शिकंजवी ही बोलते हैं, कुछ लोग शिकंजी बोलते हैं। इसके लिए सबसे पहले चीनी को इस तरह से मिक्स करना है नॉर्मल वाटर में। नॉर्मल वाटर में चीनी बड़ी जल्दी घुल जाती है, तो चीनी को पानी के साथ करना है अच्छे से मिक्स। इसमें ऐड करना है नींबू, काला नमक, थोड़े से भुने हुए जीरे का पाउडर और बर्फ़ और पानी डाल के बना देनी है। कुछ लोग पता है मीठी शिकंजवी पीनी भी पसंद करते हैं, मतलब नमक नहीं ऐड करना, सिर्फ चीनी और नींबू और बर्फ़ पानी, that's it. लेकिन मैं अभी बना रही हूँ मसाला शिकंजी। सो इस तरह से मैंने सारे नमक और मसाले भी ऐड किए। इवन लास्ट में मैंने इसको थोड़ा सा और चटपटा करने के लिए हल्का सा चाट मसाला भी ऐड किया है, because उससे टेस्ट अच्छा आता है। तो ये सारे ड्रिंक्स जो आपने देखे ये पानी के साथ बन जाते हैं। और इन बिटवीन the day बच्चों को जब भी प्यास लगती है मैं बच्चों को यही सब बना कर देती हूँ। मुझसे काफ़ी लोगों ने पूछा कि आपके वीडियोस में बच्चे ज़्यादातर दूध शरबत या फिर मिल्क शेक या फिर मैंगो शेक, यही सब पीते हुए दिखते हैं। तो नहीं, वो सिर्फ ब्रेकफास्ट की बात है। ब्रेकफास्ट में तो मैं शेक्स ही देती हूँ बच्चों को साथ में, लेकिन दिन में जब भी बच्चों को ज़रूरत पड़ती है तो यही सब चीज़ें पानी वाली बना कर देती हूँ। और एक नई चीज़ जो इस साल मैंने अपने बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाई है वो है ये चिया सीड्स। मैंने खुद इसी साल से खाना शुरू किया है, सो बच्चों को भी मैंने इस तरह से शरबत में कभी-कभी देना शुरू किया है और वो पी भी रहे हैं। इनके अलावा अगर मैं दूध वाले ड्रिंक्स की बात करूं तो उसके लिए भी मेरे पास लंबी लिस्ट है, because मैं बहुत सारे शेक्स बच्चों को बनाकर पिलाती हूँ। एक वीडियो में मैं वो सारे कवर अप करूँगी, सो स्टे कनेक्टेड। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो करके रखना with bell icon, and like this video and share with your friends. See you in next video.